ये कार्ड दिख रहा है, यह Ayushman भारत कार्ड है ना, इसका नाम क्या है? Ayushman bharat digital mission. किस मिशन के तहत है ये? Ayushman bharat digital mission, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि ये ये पहले तो था इसका कि पाँच लाख तक का इंश्योरेंस मिलता था, ठीक है, यानी कि जो भी मतलब गरीब परिवार से है, बीपीएल धारी है, तो उसके उसके लिए क्या होता था, स्वास्थ्य सुविधा लगभग पाँच लाख तक का क्या मिलता था, इसमें लोन मिलता था इलाज के लिए। किसके लिए? इलाज के लिए। कैशलेस था, कैश उस नहीं मिलता था, बस उतना का इलाज मिलता था। अब ये कार्ड को देखते हैं कि ये जो कार्ड है, ठीक है, इसमें इसको मतलब मेन इसका मिशन क्या है, मतलब मेन इसका मतलब मेन इसका मुद्दा क्या है, क्यों ये बनवाया जा रहा है, ठीक है। तो एक तो है कि इससे इंश्योरेंस मिल जा रहा है, ठीक है, एक क्या है, इंश्योरेंस मिल जा रहा है जिससे इलाज अच्छे से हो सके। अगर दिक्कत है गरीब परिवार में किसी को अगर तबीयत ख़राब है, ठीक है, अगर या कोई गंभीर बीमारी है, तो उसको इसके इस कार्ड के तहत पाँच लाख तक का इलाज होता था, ठीक है। अब इसको डिजिटल करने का क्या ज़रूरी पड़ गया, ठीक है, Ayushman bharat digital mission, ठीक है। ये पचास साल तक का योजना है सरकार का। कितने कितने दिन का?
पचास साल।
पचास साल तक का ये एक योजना बनाया गया है, जिसमें सरकार को बस ये पता करना है, ठीक है, कि कौन से व्यक्ति को कौन सा बीमारी और कौन से एज में होता है, ठीक है। अब जैसे आज से तीन साल पहले अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हुआ था तो याद है, है ना, या कहाँ से इलाज कराया था, कौन सा बीमारी हुआ था, उतना एग्जैक्ट पता नहीं होता है। अगर तीन साल पहले हुआ भी था तो दस साल पहले क्या हुआ था समझ में उतना आता है नहीं, उतना उतना एग्जैक्ट याद नहीं रहता है, ठीक है। तो अब सरकार को भी इसका अंदाज़ा कुछ लगता लग नहीं पाता है, ठीक है, कब क्या है। तो इसके लिए क्या है वो डायरेक्ट, लेकिन अगर आज से पाँच साल पहले हम लोग खाता में कितना पैसा निकाले थे और किस दिन कौन रुपया कितना रुपया निकाले थे किस दिन, है ना, कहाँ से निकाले थे, कौन से बैंक से, कौन से एटीएम से, पूरा डाटा होता है, ठीक है, क्योंकि पासबुक है, पासबुक में पूरा डिटेल्स आ जाएगा, है ना, नहीं तो वहाँ आईडी में आ जाएगा डायरेक्ट बैंक में जाने से। तो उसी तरह से हमारे इलाज का भी एक मेन डाटा होना चाहिए हमारे पास, ठीक है। इसके लिए क्या बनाया गया है, Ayushman bharat digital mission, ठीक है। अब इस कार्ड में क्या होगा, जो आयुष्मान कार्ड है, ठीक है, इसमें क्या होगा, तो जैसे ही हम लोग इलाज कराने जाएंगे हॉस्पिटल में, ठीक है, तो इसमें पूरा डाटा आ जाएगा कि इस व्यक्ति को ये प्रॉब्लम है, ठीक है। हालांकि ये डाटा शेयर नहीं करना होता है, ये मतलब गैर कानूनी है, और ये डाटा शेयर भी नहीं करेगा कोई स्टाफ सब, है ना। अब जैसे किसी को कुछ ज़्यादा ही गंभीर बीमारी है तो पूरा वायरल कर देगा ना सब। जैसे कोई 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 है कि कहीं कहीं उलट जाता है, है ना, जो मिर्गी उर्गी लग जाता है, तो अगर उसको मान लेते हैं कि इलाज कराने गया तो फिर मिर्गी है, तो अब जैसे आधार कार्ड कोई देख के बता देता है कि इसको इसका ये नाम है, ये सब है ना, तो ये डाटा शेयर नहीं करना होता है, ये सिस्टम में ही बता पाएगा बस कार्ड लगाने से, है ना। तो वो लोग ही पता कर सकता है, हम लोग ऐसे नहीं पता कर सकते कि इसको क्या प्रॉब्लम है, ये डाटा शेयर नहीं करना होता है, ठीक है। लेकिन ये कार्ड में पूरा जानकारी रहेगा कि किस दिन कहाँ से इलाज कराया था और कौन सा दिक्कत का इलाज हुआ था इसका। अब इससे फ़ायदा क्या होगा ये समझो, ठीक है। अब जैसे ये कार्ड ले लिया, है ना। अब ये कार्ड तो मिल गया है, ठीक है। तो अब अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो जाएगा कहाँ, हॉस्पिटल में इलाज कराएगा। इलाज कराएगा, इस कार्ड में पूरा एंटर हो जाएगा कि ये ये प्रॉब्लम इसको था, कौन कौन सा बीमारी है ये पता चल जाएगा, पूरा सॉफ्टवेयर में बता देगा। गवर्नमेंट के सॉफ्टवेयर में तो पूरा शो करेगा, जितना जो ये डाटा इंटर होगा कहाँ होगा, अपने सॉफ्टवेयर में नहीं ना, गवर्नमेंट के सॉफ्टवेयर में होगा, ठीक है। अब इससे होगा क्या, ये समझो पूरे भारत में, अपने पूरे भारत में कौन से स्टेट में कौन सा बीमारी ज़्यादा पता चल रहा है। जैसे मान लेते हैं यहाँ किसी को फेफड़ा का ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, सांस उस लेने में दिक्कत हो रहा है, ठीक है। कहीं पता चला है कि ब्लड का ज़्यादा प्रॉब्लम है, ये विटामिन में बताया था कि एनीमिया नामक जो रोग होता है किसके, ब्लड की ब्लड की कमी के कारण हो जाता था, ब्लड की कमी के कारण होता है ना एनीमिया रोग। तो अगर मान लेते हैं कहीं पर एनीमिया ज़्यादा हो रहा है तो सरकार को इतना तो अंदाज़ा लग जाएगा। अब सॉफ्टवेयर में बताएगा ना, सॉफ्टवेयर में पूरा हाई लेवल हाई से लो तक बता देगा कि कौन सा बीमारी ज़्यादा टॉप सर्चेज में है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किस कौन सी बीमारी का है। तो सरकार को पता चलेगा कि सपोज करो कि अगर कोई भारत में ही कोई अगर राज्य है जहाँ पे ज़्यादातर एनीमिया का खतरा आ रहा है, किसका, एनीमिया का, तो पता चल जाएगा कि एनीमिया का खतरा है तो ब्लड मंगवा के रखना पड़ेगा स्टोर करके, है ना। कहीं अगर कहीं अगर ऐसा देख लो कि सांस लेने का ज़्यादा दिक्कत आ रहा है, सांस का समस्या ज़्यादातर आ रहा है, ठीक है। जैसे कोरोना में भी सांस का ही दिक्कत हुआ था, कोरोना में भी किसका दिक्कत हुआ था, सांस का दिक्कत हुआ था। तो इसके लिए अब जैसे ही पता चलेगा कि कहीं पर सांस लेने में दिक्कत हो रहा है किसी को, है ना, श्वसन संबंधी समस्या है, तो इसके लिए सरकार को पता चल जाएगा कि हाँ सांस का प्रॉब्लम है, तो जल्दी जल्दी ऑक्सीजन सिलेंडर स्टोर करके रखेगी, है ना, जहाँ से भी हो सके, जौन से भी स्टेट से, कंट्री से लाके क्या करना है, लाके रख लेगी। तो इससे कहीं ना कहीं हमें ही फ़ायदा होगा, ठीक है, हम सबको फ़ायदा होगा। फ़ायदा तो समझ में आ रहा है। अब ऐसा नहीं कि हम इस कार्ड के बारे में बता रहे हैं तो हम जो है बीजेपी के पार्टी हो गए, है ना, ऐसा कुछ नहीं है। बस समझना है कि इससे हमारा क्या फ़ायदा है, इसे बन, इसको बनवाना चाहिए कि नहीं बनवाना चाहिए, ठीक है ना। इसमें सोचे थे कि इसको बनाना कैसे भी बता देते हैं, ये ऑनलाइन हो जाता है, ठीक है, फ़ोन से भी ये ऑनलाइन हो जाएगा, बन जाएगा, ठीक है। लेकिन मार्केट में ये मिनिमम कॉस्ट में बना देता है, बहुत ही कम कॉस्ट में बना देता है। तो फिर इसको सीखने से कुछ फ़ायदा ही नहीं है, कम वो लोग का भी घर चलना चाहिए, है ना। तो अगर बनाना है तो एकदम इजी वे में बना सकते हो इसके साइट पे जाके, ठीक है। तो इससे समझ में आ रहा है कि मेन इसका काम क्या है। मेन यही है कि लगभग आज से पचास सालों तक, क्योंकि एक साल दो साल में ये अब ये इसको पता, इसका पता नहीं लगा सकता है कि कहाँ क्या प्रॉब्लम है, लेकिन लगभग पचास साल तक अगर इसको ऑब्जर्व किया जाए तो ये पता चल जाएगा कि कौन कौन से स्टेट में, कौन से एज में कौन सा बीमारी होता है लोगों को, ठीक है ना। ये एक अंदाज़ा लग जाएगा, और ये अंदाज़ा जब पहले से लग जाएगा और सॉफ्टवेयर में पहले पता चल जाएगा कि कहाँ पे कौन सा बीमारी ज़्यादातर आ रहा है, तो उसके अनुसार वहाँ पे जो है हेल्थ केयर का जो भी सामान होगा वो पहुँचाया जाएगा, ठीक है। तो ये बनवाना चाहिए।
हम्म।